आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम एक विनिंग प्रपोज़ल कैसे लिख सकते हैं। ऐसा प्रपोज़ल जिसके थ्रू आपके 90 परसेंट चांसेस इंक्रीज़ हो जाएंगे आपको जॉब मिलने के। मेरा वो फोर स्टेप का फॉर्मूला है जो मैं यूज़ करता हूँ कोई भी प्रपोज़ल लिखते हुए, और हमेशा जब भी मैं प्रपोज़ल लिखता हूँ तो मैं उसको फ्रेश और हैंड रिटन प्रपोज़ल लिखता हूँ। मैं प्री रिटन प्रपोज़ल या कॉपी पेस्टेड प्रपोज़ल जो है वो किसी भी बायर को नहीं भेजता। बहुत सारे जो सेलर्स हैं वो ये गलती करते हैं और इसी गलती की वजह से उनको फिर जॉब्स नहीं मिलती। तो आप ये गलती मत कीजिएगा। गलती क्या है, ये सेलर्स जो हैं वो कॉपी पेस्टेड प्रपोजल जो हैं वो बायर को भेजते रहते हैं और जिससे बायर को पढ़ के ही अंदाज़ा हो जाता है कि ये एक कॉपी पेस्टेड प्रपोजल है और वो फिर इंटरेस्टेड नहीं होता आपसे डिस्कस करने में और आपको जॉब देने में। तो गाइज़ हमेशा कोशिश कीजिए कि आप भी हैंड रिटन प्रपोजल लिखिए और प्रपोज़ल आपको कैसे लिखना है, आ, कितना बड़ा होना चाहिए प्रपोज़ल और क्या वो स्टेप्स होने चाहिए प्रपोज़ल को लिखने के लिए। तो आज मैं आपसे इस वीडियो में फोर स्टेप्स शेयर करने वाला हूँ और वीडियो के एंड में मैं आपसे वो सैम्पल भी शो करूँगा जो मैंने प्रपोज़ल लिखा होगा इस वीडियो में। तो आप ही के सामने मैं एक लाइव जॉब सर्च करूँगा और उसके लिए एक प्रपोज़ल लिखूँगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपसे टूल शेयर करने वाला हूँ, सैम्पल शेयर करने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियोस की अपडेट्स मिल सकें। तो चलिए गाइज़ शुरू करते हैं फॉर्मूले के साथ। तो गाइज़ फॉर्मूले में नंबर वन स्टेप है ग्रीटिंग्स। ग्रीटिंग्स ग्रीटिंग्स का मतलब है कि आप अपने बायर को मुखातिब कैसे करेंगे, हेलो, हाय, डियर, क्या लिखना चाहिए। तो गाइज़ मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आप बायर को ग्रीट करें तो आप उसको हेलो, हाय, डियर लिख सकते हैं, लेकिन उसके साथ कोशिश कीजिए कि आप उनका नाम ज़रूर लिखें। और अगर आपको नहीं पता कि आप उनका नाम कैसे लिखेंगे तो मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर एक टूल बताया था फाइवलिटिक्स के नाम से। उस टूल को आप इंस्टॉल करेंगे तो वो एक मैजिकल टूल है जो कि fiverr पे आपको बायर्स के नेम दिखा देता है। ने अगर आपने वो वीडियो मेरी नहीं देखी कि फाइवलिटिक्स को कैसे इंस्टॉल करना है और कैसे उसको यूटिलाइज़ करना है कीवर्ड रिसर्च के लिए, तो आई वुड हाईली रिकमेंड कि आप वो वीडियो जाके देखिए जिसमें मैंने कंप्लीट कीवर्ड रिसर्च का प्रोसेस बताया हुआ है। तो आइए मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता हूँ। तो गाइज़ हम चले जाते हैं क्रोम पे और ये मेरा buyer request का सेशन खुला हुआ है और आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर आपको बायर का नेम नज़र आ रहा है। गाइज़ ये आप देख रहे हैं, आपके पास जो buyer request आ रही होंगी उस पर आपको बायर का नेम नज़र नहीं आ रहा होगा। आप ये चेक कर सकते हैं कि यहाँ आपको तमाम बायर्स जितने भी सबने जिन्होंने जॉब पोस्ट की हुई है उनके आपको नेम नज़र आ रहे हैं। तो इस तरीके से आप उनके नेम से उनको मुखातिब कर सकते हैं। तो पहला स्टेप क्या है कि आपने हेलो, हाय और नेम लिखना है। और अगर आपको नेम नहीं पता तो आप जो है वो जस्ट हेलो हाय लिखिए, ठीक है। यही प्रोफेशनल है, यही बेस्ट मेथड है, ठीक है। आपने डियर बायर डियर कस्टमर ये नहीं लिखना, ये प्रोफेशनल नहीं लगता, तो इसलिए आप जो है वो सिर्फ हेलो हाय या हे लिख दीजिए, ठीक है। ये तो हो गई आपकी ग्रीटिंग। अच्छा, उसके बाद आता है सेकंड स्टेप। सेकंड स्टेप के अंदर आपने क्या करना है कि आपने अपना इंट्रोडक्शन देना है। इंट्रोडक्शन में आप हमेशा पहले अपना नाम बताएंगे, ठीक है, और उसके बाद आपने इंट्रोडक्शन के साथ अपना नाम बताने के साथ आपने उसकी जॉब की डिटेल मेंशन करनी है। फॉर एग्जांपल, जैसे मैं अगर आपको अपनी स्क्रीन पे दिखाऊं तो ये लिखा हुआ है we are looking for a customer service specialist to join our growing business, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे कि my name is Umair Sohail and I came to know that you are looking for customer service specialist for your growing business, ठीक है। तो जो बेसिकली उसको चाहिए, जो चीज़ उसको चाहिए, जिस जिस स्किल के लिए, जिस सर्विस के लिए वो ढूंढ रहा है फ्रीलांसर को, तो वो आप फर्स्ट लाइन में मेंशन कीजिए ताकि उसको पता चले कि इसने मेरा प्रपोज़ल पढ़ा है और ये जो मेरी प्रॉब्लम है, जो मेरी जॉब है, उसको समझ गया है और उसके रिगार्डिंग ही ये मुझे प्रपोज़ल लिख रहा है। तो इस तरह हमेशा इंट्रोडक्शन में वन लाइनर इंट्रोडक्शन हो, आपने लंबी कहानियाँ नहीं लिखनी, आप उसमें अपना नाम बताएं, ठीक है, और उसके बाद जॉब के बारे में जो डिटेल उसने लिखी हुई है वो मेंशन करें उसको, ठीक है, ताकि उसको फ़ौरन एक क्लिक हो कि हाँ इसने जॉब पढ़ी है, इसको पता है कि मुझे क्या चाहिए। तो चलिए गाइस, अब आते हैं स्टेप नंबर थ्री की तरफ। स्टेप नंबर थ्री में अब आपने हीरो बनना है, सही है, you are the hero of of the story, ठीक है। तो अब आपने क्या करना है, यहाँ आपने अपने स्किल्स बताने हैं, अपनी एक्सपर्टीज़ बतानी है और फिर आपने बताना है कि आप प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे। उसकी थोड़ी सी मेथडोलॉजी बता दीजिए, उसके उसके टूल्स बता दीजिए कि कौन से टूल्स आप यूज़ करेंगे, कितना एक्सपीरियंस है आपका, कितना स्किलफुल है आप और कितना इंटरेस्टेड है आप इस जॉब के लिए, तो ये आप बता दीजिए स्टेप नंबर थ्री में। और इन दी एंड जब मैं इसको कहता हूँ हीरो स्किल्स, तो इसमें आपने हीरो बनना है बेसिकली कि कैसे आप उस जॉब के लिए एक हीरो हैं, उस क्लाइंट के लिए एक हीरो हैं, राइट। अच्छा, तो अब आते हैं स्टेप नंबर फोर की तरफ। Step number four, step number four में बस अब एंड करने लगे हैं प्रपोजल को, तो इसके अंदर आपने एंडिंग करनी है प्रपोजल की और एंडिंग करनी है ending with a C T A. आपने कॉल टू एक्शन देना है। कॉल टू एक्शन का मतलब है कि आपने एक ऐसी वन लाइनर लाइन लिखनी है कि जिसमें आप बायर को ट्रिगर कर रहे होंगे कि वो आपसे कांटेक्ट करे, वो आपसे कम्युनिकेट करे, ठीक है। इसमें कई तरह की लाइंस हो सकती हैं, ठीक है। ये सी टी एज़ हैं, ये कॉल टू एक्शंस हैं जिसमें आप बायर को ट्रिगर कर रहे हैं कि वो आपसे as soon as possible contact करे और आपको वो जॉब दे, ठीक है। तो ये आपने हमेशा लिखना है कि ऐसी लाइन लिखनी है, ऐसी वन लाइनर लाइन लिखनी है कि जिसकी वजह से बायर आपको कांटेक्ट करे, ठीक है।
और उसको ये उसको ये फील होना चाहिए कि आप आप जो है वो एक वैल्यू दे रहे हैं और अगर उसने कांटेक्ट नहीं किया आपसे तो वो वो वैल्यू खो देगा, ठीक है। उसको ये सेंस भी करवाना है। तो इस तरह से गाइज़ ये हैं फोर स्टेप्स और ये फोर स्टेप्स बहुत ज़बरदस्त हैं। तो गाइज़ अब मैं एक प्रपोज़ल लिखता हूँ, अब मैं एक जॉब सर्च करता हूँ, आपके सामने मैं जॉब सर्च करूँगा और प्रपोज़ल लिखूँगा। प्रपोज़ल लिखने के लिए मैं वीडियो को थोड़ी देर पॉज करूँगा, काफ़ी टाइम टेकिंग भी होगा तो आपका भी काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो मैं चाहता हूँ इसको जल्दी से कर लूँ। तो मैं एक वीडियो को पॉज करके एक अच्छा सा प्रपोज़ल बनाता हूँ और फिर उसके बाद आपको दिखाता हूँ। तो चलिए अब आइए हम जॉब सर्च करते हैं और जॉब सर्च करके फिर मैं आपको उसका प्रपोज़ल लिख के दिखाता हूँ अभी इस वीडियो में। गाइस जॉब सर्च करने से पहले मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि अगर आप fiverr के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं, प्रैक्टिकली लर्न करना चाहते हैं फ्रॉम स्क्रैच, आप प्रोफाइल कैसे बनाएंगे, कीवर्ड रिसर्च कैसे करेंगे, एसईओ कैसे करेंगे, गिग को रैंक कैसे करवाएंगे फर्स्ट पेज पे, ऑर्डर्स कैसे लेने हैं, जिसके अंदर मैंने फाइव मेथड्स बताए हैं आपको ऑर्डर्स लेने के लिए। तो मैंने एक कोर्स बनाया है Unleash Fiverr 1.0, जो कि बहुत डिटेल और मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है fiverr के बारे में। और आ, उस कोर्स को करने के बाद मेरी ये गारंटी है कि आपका fiverr के लिए कोई क्वेश्चन नहीं रहेगा। और अगर कोई क्वेश्चन रहता है तो मेरे ग्रुप को ज्वाइन कीजिए और मेरे ग्रुप में अपने क्वेश्चंस पोस्ट कीजिए, उसमें आपके मैं तमाम क्वेश्चंस के आंसर्स दूंगा। तो गाइज़ कोर्स का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है और ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, तो आप फाइंड आउट इसको कर सकते हैं। तो चलिए आइए अब हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और हम जॉब सर्च करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे buyer request के सेक्शन में मैं मौजूद हूँ fiverr के। आपको अगर नहीं पता तो आप अपनी fiverr की प्रोफाइल में आएँ, मोर पे क्लिक करें और buyer request पे जब आप क्लिक करेंगे तो आप इस पेज के अंदर आ जाएंगे। आपको टेन ऑफर्स का जो है वो डेली बिड्स करने का मौका मिलता है fiverr के ऊपर। तो आपने इसमें देख लेना है कि जो सोच समझ के अच्छी जॉब्स जो आप कर सकते हैं उन्हीं के अंदर आप अप्लाई करें। तो मैं ढूंढ लेता हूँ अपने मतलब की जॉब और उसके लिए फिर मैं अप्लाई करता हूँ। तो गाइज़ ये एक जॉब मेरे मतलब की मिल गई है कि email copy writing with excellent click rate and automation. Guys ये सर्विस मैं fiverr के ऊपर ऑफ़र कर रहा हूँ, तो मोस्ट प्रोबेबली मैं इसी जॉब के लिए अप्लाई करूँगा, ठीक है। तो ऑल दो इस बायर ने बहुत कम इन्फॉर्मेशन लिखी है कि इसको एक्चुअली चाहिए क्या, तो मैं अपनी तरफ से ही एक कोशिश करता हूँ एक अच्छे से अच्छा इस बायर को जो है वो मैं भेजूँ। तो गाइस सबसे पहले तो मैं रेलेवेंट जो गिग है वो चूज़ करूँगा। वो चूज़ करने के बाद यहाँ पे मैं Cover letter लिखूँगा जी गाइस, तो हमारा प्रपोज़ल रेडी है आपके सामने। अब मैं प्रपोज़ल आपको दिखाता हूँ कि मैंने कैसा प्रपोज़ल तैयार किया है। प्रपोज़ल देखने के बाद आप भी मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये प्रपोज़ल कैसा लगा और आपको मेरा ये फोर्थ स्टेप फार्मूला कैसा लगा। तो चलती हैं गाइस फार्मूले के मुताबिक स्टेप बाय स्टेप। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसा आ, मैंने प्रपोज़ल तैयार किया और आपके सामने ही मैं इस प्रपोज़ल को ही सबमिट करूँगा। तो चलिए आइए देख लेते हैं। तो स्टेप नंबर वन है ग्रीटिंग्स। तो ग्रीटिंग्स में हम देखते हैं, मैंने आपको बताया था हेलो और नेम लिखना है, तो यहाँ उसका जो नेम था वो मैंने लिखा है और उसके आगे मैंने एक लाइन ऐड कर दी है कि this is a hand written proposal. मैं ये लाइन अब लिखना शुरू हो गया हूँ क्योंकि ये लाइन जो है वो बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट देती है। बायर को देखते ही पता चल जाता है कि इसने ये प्रपोज़ल ख़ुद लिखा है और ये कॉपी पेस्टेड प्रपोज़ल नहीं है। तो वो मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देता है जब से मैंने ये लाइन लिखना शुरू की है। तो आप भी ये लाइन ज़रूर लिखिए फर्स्ट लाइन में, तो इससे आपको भी बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। बायर एटलीस्ट आपका पूरा प्रपोज़ल पढ़ता है, ठीक है। अच्छा जी, ग्रीटिंग्स हो गई। ग्रीटिंग्स के बाद आपका सेकंड पैराग्राफ शुरू होता है, सेकंड स्टेप शुरू होता है जिसमें आपने इंट्रोडक्शन देना है। इंट्रोडक्शन में जैसा आप लिखिए my name is your name, अपना नेम लिखिए और उसमें उसको बताइए कि उसको क्या चाहिए, क्या चीज़ वो ढूंढ रहा है। मेरे केस में वो एक ईमेल कॉपी राइटर ढूंढ रहा था, तो मैंने यहाँ पे लिखा है कि my name is Umair and I have just read that you are looking for an email copywriter with excellent click rate and automation. ठीक है, उसने सिर्फ ये चीज़ लिखी हुई थी तो मैं समझ गया उसको एक ईमेल कॉपी राइटर चाहिए। ठीक है, तो मैंने ये मेंशन कर दिया कि आपको ये चाहिए तो मैं ये चीज़ आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। ठीक है, थर्ड स्टेप पे आते हैं। थर्ड स्टेप पे आपने हीरो बनना है। हीरो बनने का मौका आ गया है गाइज। अब यहाँ पे आपने अपने स्किल्स, एक्सपर्टीज़ और सब चीज़ें शो करनी है ताकि बायर को थोड़ा सा आप इन्फ्लुएंस करें कि वो आपको क्यों हायर करे। तो आ, मैंने इस में लिखा है कि I am expert in writed well formatted emails with amazing CTAs that will give the reader only option to buy from you. I know conversion is really important for you, so I make sure my email copies have all that information and powerful CTAs that will trigger reader to click and convert. I believe that I am the perfect choice for this job and you will not regret it. If you choose to hire me, I'll start the work right away and make sure to give you great satisfaction. ठीक है गाइज, हीरो पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद फोर्थ स्टेप पे आते हैं। फोर्थ स्टेप पे आपने एंड करना है प्रपोजल को, ठीक है, और ending with a C T A, इसमें कॉल टू एक्शन देना है कि वो जल्दी से उसको एक हरी महसूस करानी है कि वो जल्दी से जो है वो आपको कांटेक्ट करे और आपको जॉब दे ये, ठीक है। तो आपने ऐसी लाइंस यहाँ पे चूज़ करके लिखनी है। Okay, so let's read this. This is first time we will be working, so I will give you most reasonable price. ठीक है, पहली चीज़, पहली वैल्यू कि मैं उसको बता रहा हूँ कि हम फर्स्ट टाइम वर्क कर रहे हैं तो मैं आपको रीजनेबल प्राइस दूंगा, so we can start the job smoothly. ठीक है, और if you have any questions please let me know, waiting for your revert. ठीक है, इसमें मैंने तीन कॉल टू एक्शंस दिए हैं। फर्स्ट कॉल टू एक्शन है कि हम पहली दफ़ा काम करें तो मैं तुम्हें बहुत रीज़नेबल प्राइस दूंगा अगर तुम मुझसे कांटेक्ट करते हो तो। सेकंड मैंने उसको दिया कि अगर तुम्हारा कोई भी क्वेश्चन है तो ask ask me, at least we will start the discussion, he will try to communicate with me. ठीक है, अगर वो मुझसे कोई क्वेश्चन करता है तो फिर हमारी चैट शुरू हो जाएगी और चैट शुरू होने के बाद मैं उसको कन्वर्ट कर सकता हूँ। ठीक है, थर्ड ऑप्शन मैंने उसको दिया है waiting for your revert. Revert का मतलब है कि आपके रिस्पॉन्स का मैं वेट कर रहा हूँ। तो मैंने उसको ये तीन सी टी एज़ दिए हैं जिससे उसको अर्जेंस फील होगी कि वो मुझे कांटेक्ट करे, और अगर वो मुझे कांटेक्ट करता है तो फिर हम उसको हम उससे बात करके इस जॉब को और रेट्स के बारे में जो अगर कोई उसका क्वेश्चन है या मेरा कोई क्वेश्चन है तो मैं उससे पूछ के हम इस चीज़ को क्लोज़ कर देंगे। ठीक है गाइस, तो ये हो गया प्रपोजल रेडी और आपके सामने मैं इस प्रपोजल को लिखूँगा। एक और बात, ये हेडिंग्स मैंने आपके लिए डाली हुई हैं, ठीक है, आपके समझने के लिए डाली हैं। आपने ये प्रपोजल में ये हेडिंग्स नहीं डाली जो मैंने लिखा हुआ है, greetings, introduction, hero and end with C T A. ठीक है, ये आपके लिए मैंने लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसको अब हम रिमूव करते हैं, ठीक है, और प्रपोज़ल को as it is copy paste करते हैं और फिर बायर को भेज देते हैं। चलिए जी, इसको मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ पर आके मैं इसको पेस्ट करता हूँ। मैंने उसको ऑफ़र दे दी है जो मुझे ऑफ़र देनी थी। मैंने एक प्लेस होल्डर ऑफ़र दिया है, जब वो मुझे आगे कम्युनिकेट करेगा तो फिर हम एक्चुअली रेट के ऊपर बात करेंगे। तो गाइज़ ये आपके सामने मैं इस ऑफ़र को सबमिट कर रहा हूँ। ऑफ़र सबमिट हो गई, प्रपोज़ल सबमिट हो गया। तो गाइज़ इस तरीके से जो है वो मैं प्रपोज़ल लिखता हूँ और आपको मैंने अपनी एग्जैक्ट सेम स्ट्रैटेजी बताई है कि आप कैसे प्रपोज़ल लिख सकते हैं। तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, मेरा प्रपोज़ल राइटिंग फॉर्मेट जो है वो कैसा लगा, मेरा फॉर्मूला कैसा लगा। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो, मैंने आपको अगर वैल्यू दी हो, तो please consider subscribing the channel and मेरी वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Till then take care, bye.